दोस्तों, आप देख रहे हैं sundar bihar. आज हम आपसे बात करेंगे दोस्तों jhinga machhli को कैसे पकड़ा जाए या उसका शिकार कैसे किया जाए। बहुत आसान उपाय है दोस्तों, इस तरीका से अगर आप ट्राई करेंगे तो बहुत सारा jhinga machhli कम समय में पकड़ सकते हैं। आप चाहे तो जाल में छान करके पकड़ लीजिए या कोई fishing इक्विपमेंट आपने रखा है तो उससे भी आप उसके अंदर फंसा करके पकड़ सकते हैं या जिस विधि से आप पकड़ना चाहें, लेकिन ये चारा आपको बनाना ज़रूरी होता है कम समय में ज़्यादा शिकार करने के लिए दोस्तों। तो दोस्तों पहले हम जानना चाहेंगे कि jhinga machhli मिलेगा कहाँ या मिलेगी कहाँ। तो देखिए, आप देखेंगे वीडियो के अंदर किस तरह से साफ पानी दिखाई दे रहा है और ये नदी का है, ये विजुअल जो है नदी का है। तो ऐसे जगह पर जहाँ साफ पानी है, चाहे वो खेत हो, तालाब हो, डैम हो, जिस जगह पर साफ पानी है और वहाँ आपको अंदाज़ा है कि यहाँ पर कच्चा मिट्टी है, मतलब कच्चा मिट्टी कहने का मतलब है जो मिट्टी जो है स्लिपरी होता है, फिसलने वाला होता है, हाथ में लेकर के देखेंगे तो हाथ में फिसलता है, तो वहाँ jhinga machhli है दोस्तों। वहाँ jhinga machhli हो सकती है, चाहे वो तालाब हो या दूसरा जगह। तो दोस्तों एक और पहचान है, जो हाथ में आप मिट्टी लेंगे तो देखेंगे मिट्टी चिकनी मिट्टी हम उसको बोल सकते हैं, मिट्टी चिकनी होती है, बालू वाला मिट्टी नहीं हो, कम बालू हो। अगर बालू वाला जगह है तो पानी ज़्यादा होगा तो वहाँ भी jhinga machhli मिल सकती है आपको। तो दोस्तों इस तरह से हम पहचान करेंगे jhinga machhli कहाँ पे है और उसके बाद से हम उसका चारा बना करके डालेंगे। अगर बड़ा jhinga machhli है जो fishing hook में आ सकता है तो fishing hook से पकड़िए, नहीं तो छोटा jhinga machhli है तो जिस तरीका से आप पकड़े, मैं यहाँ पर चारा बता देता हूँ। तो आप क्या करेंगे, jhinga machhli अगर थोड़ा सा आपको कहीं से मिल जाता है तो उसको क्या कीजिए कि चावल का जो राइस पॉलिश पाउडर होता है उसके अंदर, यानी एक गिलास राइस पॉलिश पाउडर में आप jhinga 10-15 jhinga को मसल देंगे। मसलने के बाद से आप जहां शिकार करना चाहते हैं वहां पानी में उस चीज़ को फेंकिए, क्योंकि jhinga machhli खुद jhinga को खा जाता है। तो एक ये तरीका हो गया कि आप चारा बना लीजिए। आप fishing hook से डालना चाहते हैं, fishing hook से पकड़ना चाहते हैं तो वहाँ छींट दीजिए, fishing hook से पकड़ लीजिए। अगर दूसरा विधि से पकड़ना चाहते हैं दूसरा तरीका से। तो ये एक तरीका हो गया कि jhinga machhli को आप राइस पॉलिश पाउडर के अंदर मिला दें। अगर राइस पॉलिश पाउडर नहीं है तो गेहूं के आटा में भी मिला सकते हैं और मिला कर के शिकार करेंगे, जाल से पकड़े या दूसरा चीज़ से, जिस तरीके से। दूसरा चीज़ है मुर्गी का आंत। जी, मुर्गी का आंत ले लीजिए, उसके अंदर का जो कचरा है उसको निकाल करके साफ़ कर दीजिए, पानी से धो लीजिए। उसके बाद से उसको कूट दीजिए। कूटने के बाद से, यानी उसको पीसना नहीं है, उसको कूटना है। कूटने के बाद से आप पतला पतला कूट देंगे, मतलब ऐसा नहीं हो कि बहुत ज़्यादा मोटा मोटा टुकड़ा हो, छोटा छोटा टुकड़ा होना चाहिए। कूटने के बाद से आप उसको भी राइस पॉलिश पाउडर के अंदर मिला दीजिए।
या गेहूं के आटा के अंदर मिला दीजिए और शिकार कीजिए। ये तो jhinga machhli को बहुत पसंद है दोस्तों, ये दो चीज़, इससे आप कम समय में ज़्यादा jhinga machhli पकड़ सकते हैं। तो दोस्तों इस विधि को आजमाइए। अगर आपके इलाके में jhinga machhli ज़्यादा है तो पकड़ सकते हैं jhinga machhli को। ये चारा pothiya मछली भी पसंद करती है। आप चाहें तो jhinga का मांस मिला करके आटा में, गेहूं के आटा में pothiya मछली भी पकड़ सकते हैं, केवई मछली पकड़ सकते हैं और jhinga भी पकड़ सकते हैं दोस्तों। तो ये बेहतरीन चीज़ था जिससे आप शिकार कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ एक चीज़ और बताना ज़रूरी है, अगर आप चाहते हैं कि कम समय में बहुत ज़्यादा jhinga machhli पकड़ने के लिए, तो जिस इलाके में आप रहते हैं वहाँ एक दिन, एक दिन, दो दिन, तीन दिन पहले आप जहाँ शिकार करना चाहते हैं वहाँ पर चराई डालिए, रोज़ रोज़ डालिएगा तो इससे क्या होगा कि बहुत सारा jhinga machhli इकट्ठा हो जाएगा। फिर आप वहाँ पर जिस विधि से शिकार करना चाहते हैं शिकार करें। अगर बड़ा jhinga है सब, यानी आदमी जो बड़ा आदमी होता है उसके उंगली के जैसा मोटा मोटा हाथ के अंगूठा जो होता है उतना मोटा मोटा jhinga machhli है सब, तो आप Fishing hook से पकड़ सकते हैं या जाल में छान सकते हैं। बहुत कामयाब तरीका है दोस्तों, इसको आजमाइए। अगर आपको शिकार मिलता है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठाएं। और दोस्तों जब भी आपको शिकार मिले तो प्लीज़ वापस आकर के हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.